Hello everyone, this is Siddharth Patel and welcome to Magnet Brains. So हमने प्रीवियस लेक्चर में राइट टू इक्वालिटी के जितने भी आर्टिकल्स थे, Article 14, Article 15, 16, 17, 18, हम इन सभी को कवर कर चुके थे और आज से हम लोग Article 19 जो कि राइट टू फ्रीडम है, हम उसे कवर करेंगे। फ्रीडम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप लोग पढ़ते आ रहे हैं, आपने एनसीईआरटीज में भी पढ़ा होगा। विदाउट फ्रीडम डेमोक्रेसी पॉसिबल नहीं है, without questioning the government democracy possible नहीं है। और फ्रीडम एक बहुत ब्रॉड कॉनोटेशन है, लिबर्टी एक बहुत ब्रॉड कॉनोटेशन है। लिबर्टी और फ्रीडम हम लोग डिफरेंट डिफरेंट सर्कमस्टांसेस में यूज करते हैं, उनका मीनिंग एक ही होता है, अलग अलग सर्कमस्टांसेस में यूज किए जाते हैं। सेंटेंस के अकॉर्डिंग हम लिबर्टी बोल देते हैं, हम फ्रीडम बोल देते हैं, हम इंडिपेंडेंस बोल देते हैं, ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, ठीक। एंड फ्रीडम बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है। सबसे पहले हमने इक्वालिटी देखा था, इक्वालिटी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट राइट था डेमोक्रेसी को सस्टेन करने के लिए, सोसाइटी को इगैलिटेरियन बनाने के लिए। और अब हम फ्रीडम की बात करेंगे। So without freedom democracy can't be possible. अब राइट टू फ्रीडम है तो उसमें बहुत सारी आर्टिकल, बहुत सारे राइट्स हैं और बहुत ब्रॉडर राइट्स हैं, और उन राइट्स का फिर मिसयूज भी होता है। जैसे ही बोला राइट टू फ्री एक्सप्रेशन की राइट है, मैं चाहे जो चाहे वो बोल सकता हूं, तो ऐसा तो नहीं हो सकता ना, मुझे भी अपने बोलने पे कुछ ना कुछ रेस्ट्रिक्शंस तो रखना होगा ना। मैं मेरे मन में जो आया वो मैं हर कुछ थोड़ी ना बोल सकता हूँ, मुझे जो भी बोलना होगा सोच समझ के बोलना होगा। हाँ, मैं अपना ओपिनियन दे सकता हूँ, मैं अपनी किसी भी चीज़ को डिसेंट कर सकता हूँ, किसी भी चीज़ को काउंटर आर्ग्यूमेंट कर सकता हूँ, लेकिन मेरे मन में जो आया मैं वो थोड़ी ना बोल सकता हूँ। मुझे सामने वाले इंसान की भी तो राइट देखनी होगी ना। जब भी हम fundamental rights या हम कोई भी राइट एक्सरसाइज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं राइट टू फ्रीडम एक्सरसाइज कर रहा हूँ, तो मैं कुछ बोल रहा हूँ तो मुझे इस तरीके से बोलना होगा कि सामने वाला इंसान हर्ट ना हो, उसकी राइट कहीं वायलेट ना हो। सो राइट के साथ भी बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस आते हैं। तो वैसे ही Article 19 में बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस है, जैसे freedom of speech and expression है, मतलब आप आपका ओपिनियन बता सकते हो, आपके मन में जो भी थॉट्स है आप एक्सप्रेस कर सकते हो, लेकिन उसमें रेस्ट्रिक्शंस हो गए ना। मैं अपने देश के खिलाफ थोड़ी ना कुछ बोल सकता हूँ, मैं अपने देश के खिलाफ थोड़ी ना बोल सकता हूँ, मैं अपनी गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल सकता हूँ, मैं अपनी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकता हूँ, लेकिन मैं इंडिया को क्रिटिसाइज नहीं कर सकता हूँ ना, मैं अपनी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकता हूँ। सो रेस्ट्रिक्शंस होते हैं ना, तो वैसे ही इसमें भी रेस्ट्रिक्शंस है। सो, ऐसे six rights हैं। Article 19 guarantees to all citizens the six rights, छह राइट्स देता है Article 19, और उन राइट्स में रेस्ट्रिक्शंस हैं। तो हम उन सभी राइट्स को देखते हैं। फर्स्ट राइट्स है freedom of speech and expression. अब उसके रेस्ट्रिक्शंस क्या क्या हैं?
इसे बेयर एक्ट को, इससे बेयर एक्ट से सिंप्लीफाइड वे में किया गया है, क्योंकि बेयर एक्ट में आप 19 देखेंगे, आप Article 19 देखेंगे तो उसमें बहुत बड़ा लग रहा है वो और बहुत ज़्यादा समझने में बहुत ज़्यादा उसे इश्यूज है। सो, एक राइट लिखी है, फिर उसके क्या क्या रेस्ट्रिक्शंस है, किस किस बेसिस पे उस राइट में रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं, वो वाले पॉइंट्स लिखे गए हैं। So freedom of speech and expression, उसके रेस्ट्रिक्शंस क्या होंगे? Sovereignty and integrity of India, मतलब देश की प्रभुता और अखंडता पे कोई बात नहीं आएगी, मैं ऐसा कुछ नहीं बोलूंगा, ठीक। सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, ऐसी कोई चीज नहीं बोलूंगा मैं या ऐसी कोई सी चीज एक्सप्रेस नहीं करूंगा जिससे सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को खतरा हो। Friendly relation with the foreign nations, ऐसा कुछ नहीं बोलूंगा। पब्लिक ऑर्डर, डिसेंडेंसी, मोरालिटी और in relation to the contempt of court. Public order मतलब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब नहीं होगी। दंगे हो जाते हैं ना, यूजली बोलने से तो दंगे नहीं होते, लेकिन कई बार हम लोग कुछ चीजें ऐसी पोस्ट कर देते हैं। आपने देखा होगा जब रॉइट्स होते हैं, अभी भी रिसेंट में कुछ रॉइट्स हुए थे तो किसी ने Facebook पे कुछ पोस्ट कर दिया था, तो दूसरी रिलीजियस कम्युनिटी के सेंटिमेंट्स हर्ट हो जाते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि हम अपनी राइट एक्सरसाइज करते हैं तो हमें सामने वाली राइट, सामने वाले इंसान की भी तो राइट को रिस्पेक्ट करना होगा ना। So public order, decency, morality और in relation to the contempt of court, मतलब कोर्ट की अवमानना, ठीक। ये बहुत ही रिसेंट है, आप लोग न्यूज़पेपर में पढ़ रहे होंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बार बार आ रहा है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक बहुत ही ब्रॉडन टॉपिक है जिसे हम जुडिशरी में अच्छे से कवर करेंगे। अभी के लिए आप समझिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट मतलब कोर्ट की अवमानना करना। कोर्ट भी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कोर्ट को चलता है कि आप कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कीजिए, ऐसा नहीं है कि हम कोर्ट्स को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, हम जुडिशरी को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, हम उनके थोड़े जजमेंट को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए, एक दायरे में रह के होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि हमें वो बाउंड्री लाइन क्रॉस करनी चाहिए। ये हो गया आपका बेसिक्स। अब आपको पता है फ्रीडम, राइट्स, ये सारी चीजें क्या है। First right freedom of speech and expression है, ऐसे बहुत सारी राइट्स हैं। सो हम उन राइट्स को देख लेते हैं। सेकेंड राइट्स है, सेकेंड राइट है to assemble peacefully without arms. क्या इसके बिना डेमोक्रेसी सक्सेसफुल है? To assemble peacefully without arms. Protest तो डेमोक्रेसी का एक पार्ट है। सो, अभी भी जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जैसे अभी फार्मर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वो किसके बेसिस पे हो रहे हैं? वो इस राइट के बेस पे हो रहा है ना, to assemble peacefully without arms. हम एक साथ में इकट्ठे हो सकते हैं, ठीक, और हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे प्रोटेस्ट वर्ड यूज नहीं है, लेकिन to assemble peacefully without arms मतलब राइट टू प्रोटेस्ट हो सकता है। उसके रेस्ट्रिक्शंस क्या है? Sovereignty and integrity and public order, मतलब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं बिगड़नी चाहिए वहां पे, जहां भी आप पीसफुली इकट्ठा हुए हो। देन नेक्स्ट राइट कौन सी है?
To form association, from नहीं है, फॉर्म एसोसिएशन, फॉर्म एसोसिएशन और यूनियन और कोऑपरेटिव सोसाइटी, हम एसोसिएशन यूनियंस बना सकते हैं, इसके भी रेस्ट्रिक्शंस है। सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी, देखो सोवरेनिटी इंटीग्रिटी ये इंडिया से रिलेटेड, मतलब कि हमारी कंट्री की सोवरेनिटी पे बात नहीं आए, हमारी कंट्री के इंटीग्रिटी पे बात नहीं आए। तो सोवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी आपने देखा होगा कि उन सब में रेस्ट्रिक्शंस में लिखा था, public order, law and situation की बात ना हो, एंड मोरालिटी, सही एंड गलत, ठीक, मोरालिटी का मतलब होता है सही एंड गलत। To move freely throughout the territory of India, हम इंडिया में जहां चाहे वहां जा सकते हैं। आप जाते हो कि नहीं जाते हो, घूमने जाते हैं ना हम लोग, वेकेशंस पे चले जाते हैं, कभी north India, south India, east west, हम एक्सप्लोर करते हैं ना। To move freely throughout the territory of India, इसमें भी रेस्ट्रिक्शंस है in the interest of scheduled tribe only. लेकिन कुछ एरिया एकदम रिजर्व्ड एरिया होते हैं ना, जहाँ पे शेड्यूल्ड ट्राइब्स, हम लोग फॉरेस्ट एरियाज में नहीं जा सकते हैं ना, वो इसलिए क्योंकि हमें इनकी राइट को ध्यान रखना होगा, हमें इनके सेंटिमेंट्स को देखना होगा। हम जैसे रह रहे हैं वैसे शेड्यूल्ड ट्राइब्स नहीं रहते। अगर हम फॉरेन, हम फॉरेस्ट में अगर इनका रहन सहन देखें सो ये इनकी एक अलग ही दुनिया है यहाँ पे। और हम, हमारी गवर्नमेंट चाहती है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन चाहता है कि उन्हें कोई वायलेशन ना हो, हम उन्हें डिस्टर्ब ना करें, तो उनकी राइट वायलेट नहीं होनी चाहिए हमारे घूमने से। सो यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन है in the interest of scheduled tribe, ठीक है। Then reside and settled in any territory, in any part of the territory of India. पहले यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर का अलग इशू था, लेकिन अब आर्टिकल 370 हट गया है तो वहाँ पे चीज़ें बदल गई है। हम जम्मू एंड कश्मीर को भी अच्छे से डील करेंगे कमिंग लेक्चर्स में। आर्टिकल 370 का जो हट गया है वहाँ पे आर्टिकल, और अब जम्मू एंड कश्मीर में क्या सिचुएशन है। सो हम कहीं भी जा सकते हैं to reside and settled in any part of the territory of India. फिर जो एक और राइट थी वो थी right to property, लेकिन उसे डिलीट कर दिया गया, deleted by the forty fourth constitutional amendment, और अब right to property एक लीगल राइट बन गई है under article 300 A. Right to property fundamental right नहीं है, ठीक है, ये भी क्लियर है आप सभी को। देन लास्ट राइट है टू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और कैरी एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और बिजनेसेस। इसमें मतलब आप, आप कोई भी प्रोफेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप कोई भी ट्रेड एंड बिजनेस कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम स्मगलिंग का बिजनेस करेंगे या ऐसा कुछ करेंगे। वही रेस्ट्रिक्शंस है ना, हर चीज़ में रेस्ट्रिक्शंस है। हमें कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान में रखना होगा, हमें पब्लिक मोरालिटी को ध्यान में रखनी होगी, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। रेस्ट्रिक्शंस क्या है? प्रोफेशनल और technical qualification necessary for practising. अगर कोई डॉक्टर है तो उसके पास एमबीबीएस या बीडीएस ये सारी डिग्रीज होनी चाहिए ना उसे प्रैक्टिस करने के लिए। ऐसा थोड़ी ना है कि कोई भी डॉक्टर बन जाएगा, आज मैं चला जाऊंगा कि मैं डॉक्टर हूँ। प्रोफेशनल और टेक्निकल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए प्रोफेशन को एक्सरसाइज करने के लिए, राइट टू प्रोफेशन को एक्सरसाइज करने के लिए।
सो, आप देख रहे हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी सारी राइट्स दी गई हैं और उन राइट्स पे रेस्ट्रिक्शंस भी है। रेस्ट्रिक्शंस क्यों है ये भी मैंने बताया कि रेस्ट्रिक्शंस ज़रूरी है, नहीं तो सामने वाले की राइट वॉयलेट हो जाती है या फिर हम हमारी राइट को इतना ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं कि हम भूल ही जाते हैं कि और भी सोसाइटी में लोग हैं। अब एक क्वेश्चन आता है censorship. Article 19 से जो मूवी की जो censorship होती है उस पर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि एक साइड तो हम बोल रहे हैं कि हमारी कंट्री में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, freedom of speech and expression है, और एक साइड आप मूवी को सेंसर कर रहे हैं। सेंसर करना सही बात है कि गलत है? देखो, हमारे यहाँ मूवी को सेंसर इसलिए किया जाता है क्योंकि हमारे यहाँ कल्चर है कि जब भी कोई नई मूवी लगती है, वीकेंड्स का टाइम होता है, तो हम क्या सोचते हैं कि यार आज मूवी देखने चलते हैं, पढ़ाई वढ़ाई हो गई, दोस्तों के साथ में निकल जाते हैं, फैमिली वालों के साथ में निकल जाते हैं कि आज तो रात का आठ बजे का शो देखना है, फ्राइडे शो है, जाना ही है मूवी। तो मूवी एक टाइम पे बहुत सारे लोग देखते हैं कंट्री में, एक टाइम पे बहुत सारे लोग देखते हैं ना कंट्री में मूवी। अगर कोई बुक पब्लिश हुई, उस बुक में कुछ ऐसी बातें लिखी होगी जो कि किसी अदर कम्युनिटीज़ के या फिर इंडिया के या फिर दूसरे सिटीजन्स के सेंटिमेंट को हर्ट कर रही होगी, तो उस बुक को इतने सारे लोग एक टाइम पे नहीं पढ़ेंगे ना। कोई बुक रिलीज़ होती है तो धीरे धीरे उसका प्रचार होता है, धीरे धीरे लोगों को पता चलता है कि अच्छा बुक भी आई है, फिर वो पढ़ते हैं, फिर पता चलता है, फिर केस होता है। बुक में क्या लिखा होता है ये बहुत कम लोगों को पता होता है क्योंकि हम लोग बुक थोड़ा कम पढ़ते हैं और मूवीज़ थोड़ी सी ज़्यादा देखते हैं। और मूवीज़ ऐसा चीज़ है जो हम बहुत ज़्यादा देखते हैं, हम लोग फ्राइडे शो चले जाते हैं, सैटरडे चले जाते हैं, संडे चले जाते हैं। तो इसलिए मूवी पे censorship किया है क्योंकि एक टाइम पे बहुत सारे कंट्री के लोग देखते हैं और उस मूवी में अगर कुछ ऐसी चीज़ हुई जिससे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बिगड़ सकती है, जिससे देश में दंगे हो सकते हैं, जिसमें और भी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है, जिससे किसी कम्युनिटीज़ के सेंटिमेंट हर्ट हो सकते हैं, इसीलिए गवर्नमेंट इसीलिए उसे पहले सेंसर किया जाता है। जो सेंसर बोर्ड होता है, जो वो बॉडी होती है, वो उसे देखती है, फिर उसे सर्टिफिकेट इशू करती है कि आप बिल्कुल इसे थिएटर्स में लगा सकते हैं। इसलिए मूवी को सेंसर किया जाता है। अब ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स की बात चल रही है कि नेटफ्लिक्स है, अमेजन प्राइम है, इन पे पहले कोई censorship नहीं थी, लेकिन अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बात कर रही है कि इनको भी रेगुलेट करना चाहिए। Government of India is talking about, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये प्लान लेके आई है कि अब हम इन्हें भी रेगुलेट करेंगे। सिर्फ टॉकिंग ही नहीं, अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान भी लेके आई है कि इन्हें भी रेगुलेट करेंगे। कोविड टाइम्स में आप भी देख रहे होंगे कि अब तो सिनेमाज हॉल कोई नहीं जाता, एक न्यू ट्रेंड बन गया है, सब लोग नेटफ्लिक्स चला लेते हैं, अमेजन प्राइम चला लेते हैं, हम कहीं ना कहीं से मूवीज़ देख ही लेते हैं ना। और इन पे पहले इंडिया में कोई censorship नहीं थी, लेकिन अब इन्हें भी रेगुलेट किया जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पे जो मूवीज़ रिलीज़ होती थी उनमें कुछ ना कुछ सेंटिमेंट्स वगैरह की प्रॉब्लम आ जाती थी कि वो कुछ ना कुछ हर्ट कर रही है। अभी एक रीसेंट कंट्रोवर्सी हुई एक मूवी को लेके, न्यूज़पेपर में बहुत चल रहा था उस मूवी को लेके जो प्राइम पे रिलीज़ हुई है कि उसमें ऐसा कुछ है नहीं है। और हम भी क्या करते हैं, हम जैसे देखते हैं ना कि X Y Z movie controversy में है, उसमें कुछ ऐसा है, तो हम लोग क्या करते हैं, हम जानबूझ के उसको देखते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए ना तो जो डायरेक्टर और जो प्रोड्यूसर्स होते हैं मूवी के, वो जानबूझ करके कई बार ऐसे सीन्स डाल देते हैं उसमें ताकि उस उनकी मूवी का अपने आप ही प्रमोशन हो जाए। अगर किसी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर को या उनके हीरो हीरोइंस को ही अपनी मूवी का प्रमोशन करना होगा तो वो लोग अगर न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पे ऐड देंगे, हिंदू में ऐड देंगे, इंडियन एक्सप्रेस में ऐड देंगे, तो वो बहुत कॉस्टली होगा। इससे तो अच्छा ये है ना कि एक कोई सा ऐसा सीन डाल दो जो कंट्रोवर्शियल हो, अपने आप फोटो छप जाएगी फ्रंट पेज पे, प्रमोशन हो जाएगा, हमें प्रमोशन करने की ज़रूरत ही नहीं है और लोग हमारी मूवीज़ देखने लगेंगे। तो इसलिए यहाँ पे उनके पार्ट पे गलती है, उनके एथिकल पार्ट पे गलती है जो डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स और ये होते हैं जिस जिस मूवीज़ में कंट्रोवर्सीज होती है। और इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उन्हें सेंसर, उन्हें रेगुलेट करने की बात करती है, क्योंकि ये बहुत एक टाइम पे बहुत ज़्यादा पब्लिक को इन्फ्लुएंस कर सकती है मूवी, ऐसी चीज़ है। एक छोटा सा बच्चा भी समझ जाता मूवी में क्या हो रहा है, बुक पढ़ने में तो आलसी आ जाती है। सो इसलिए मूवीज़ को सेंसर किया जाता है। आपके पास censorship में कोई क्वेश्चन आए तो आप बोल सकते हैं कि yes it is a violation of fundamental rights, लेकिन हमें हमारी राइट एक्सरसाइज करते टाइम दूसरे की राइट को ध्यान रखना है। censorship इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इंडिया एक ट्रांजिशन फेज में है। ट्रांजिशन फेज मतलब हमारी सोसाइटी इतनी मेच्योर नहीं है अभी। अब मैंने आपको पहले भी बताया कि इंडिया एक इंडिया है जो अर्बन इंडिया है और जो गांव में है वो है भारत, रूरल भारत, ठीक है। तो एक डिबेट चलती है इंडिया वर्सेस भारत। तो हमारी सोसाइटी ट्रांजिशनल फेज में है, हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, डिफरेंट कास्ट ग्रुप है, रिलीजियस ग्रुप है, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखना होता है। और मूवी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है इंसान को, इसलिए उसे रेगुलेट किया जाता है। तो हम लोग censorship में पॉइंट्स लिख सकते हैं कि फंडामेंटल ऑफ राइट्स का वायलेशन है, लेकिन वो इसलिए किया जाता है, जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताया वो लिख सकते हैं उसमें। फिर आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स का भी लिख सकते हैं कि उसे रेगुलेट इसलिए किया जाता है, इन कोविड टाइम्स अब सार न्यू ट्रेंड बन गया है वो, और लोग उसी पे देखते हैं। अब सिनेमा थिएटर्स खुल भी गए हैं तो भी जाना पसंद नहीं करते कि घर पे ही तो देख लेते हैं, तो उसलिए इसलिए उसे भी रेगुलेट कर रही है गवर्नमेंट, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है in the age of twenty first century information is like an oxygen. क्या हम इंफॉर्मेशन के बिना सस्टेन कर सकते हैं? हमें क्यूरियोसिटी होती है ना कि आज न्यूज़पेपर में क्या आया है, इंडिया में क्या हो रहा है, वर्ल्ड में क्या हो रहा है, कौन सी मूवी रिलीज़ हुई है, कौन सा नया गेम आया है, कौन सा नया मीम आया है। हम ये भी देखते हैं ना कौन सा नया मीम आया है, तो हम ये सारी चीज़ें की जानकारी रखते हैं। So information is like an oxygen. लेकिन आज यही इंफॉर्मेशन एक खतरा बन गई है। खतरा इन द सेंस, हम देखते हैं फेक न्यूज़, हम देखते हैं पेड न्यूज़, ये भी तो इंसान के माइंड को डाइवर्ट करती है। कुछ न्यूज़ चैनल्स ऐसे हैं, हम देखते हैं तो वो कुछ भी बोला करते हैं और वो एक तरीके से हमारे माइंड को डाइवर्ट करते हैं और हमें पता भी नहीं है कि वो फेक न्यूज़ है। जो रूरल इंडिया में है उसे क्या पता, अगर उसने न्यूज़ चैनल ओपन किया, उसमें कुछ भी आया न्यूज़ में, कुछ भी रिलेटेड, किसी भी चीज़ से रिलेटेड कुछ फेक न्यूज़ ही हुई, तो उसे तो लगेगा अरे अच्छा ऐसा होता है क्या। हम कोविड के टाइम में हमने देखा कि कितनी ज़्यादा फेक न्यूज़ का सिलसिला था। जब जब इलेक्शंस आते हैं हमारी कंट्री में तो फेक न्यूज़ का एक अलग ही सिलसिला शुरू हो जाता है, फैक्ट्स पे बातें नहीं होती है, फेक न्यूज़, पेड न्यूज़, ये सारी चीज़ें चलने लगती है। और यहीं तक नहीं, ये सारी चीज़ें इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, यहाँ पे भी तो ये सारी चीज़ें मतलब एक तरीके से देखो तो कई बार फेक भी होती है, कई बार करेक्ट भी होती है। तो इन्फॉर्मेशन के साथ में उसके बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी है। अगर हम इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर पा रहे हैं तो उसमें बहुत सारे क्रिटिसिज्म हैं, उस इन्फॉर्मेशन के बहुत सारे फ्लॉज हैं, ये हमें देखना पड़ता है कि वो न्यूज़ ऑथेंटिक है कि नहीं है। ये भी आपको क्लियर है, आपको ये छः पॉइंट्स भी क्लियर हैं, ठीक है। और फंडा फ्रीडम एक बहुत ही ब्रॉड आर्टिकल है और उसमें ये छह राइट्स है। I hope आपको यहाँ तक सारी चीज़ें एकदम क्लियर हैं, ठीक है। हमने पहले इक्वालिटी की बात करी थी, अब हम फ्रीडम की बात कर रहे हैं। ये भी आपको क्लियर है, दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी को सस्टेन करने के लिए। आर्टिकल जो right to property थी उसे डिलीट कर दिया गया, किससे? क्योंकि किससे किया? Forty fourth constitutional amendment. Right to property को क्यों किया डिलीट? क्योंकि गवर्नमेंट लैंड एक्वायर नहीं कर पा रही थी, कुछ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स थे तो गवर्नमेंट लैंड एक्वायर नहीं कर पा रही थी, उन्हें कुछ रोड्स वगैरह बनाना था, तो इसलिए उसे डिलीट कर दिया गया, क्योंकि कोई ना कोई हमेशा कोर्ट पहुंच जाता था कि मेरी right to property एक फंडामेंटल राइट है, आपने उसे डिलीट क्यों कर दिया। अब गवर्नमेंट लैंड एक्वायर करती है तो ऐसा नहीं है कि अब right to property legal right है तो गवर्नमेंट कैसे भी चाहे लैंड एक्वायर कर सकती है, नहीं, उसे कंपनसेशन देना पड़ता है। Government has to pay the compensation. अब ये बात अलग है कि कंपनसेशन उस लिमिट का नहीं होता है, वो एक ऑल टुगेदर एक डिफरेंट डिबेट है। लेकिन मैं आपको बस ये इसलिए बता रहा हूँ कि right to property क्यों डिलीट किया गया है, क्योंकि डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स और ये इश्यूज नहीं, ये सारी चीज़ें नहीं हो पा रही थी और कोई ना कोई हमेशा कोर्ट पहुंच जा रहा था कि मेरी right to property वाली राइट वायलेट हो रही है। ठीक, जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है, आरटीआई एक्ट है, उसका बेसिस भी तो Article 19 है। हम राइट आरटीआई में क्या होता है, हम फाइल करते हैं प्ली और हम कुछ इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं, हमें जो भी गवर्नमेंटल बॉडीज़ की जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए रहती है हम उन, उस इंफॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं। और हम वो इन्फॉर्मेशन क्यों एक्सेस करते हैं? क्योंकि हमें जानना रहता है कि हमारे देश में हो क्या रहा है, इस मिनिस्ट्री ने इतने रुपए खर्च क्यों किए गए, हमारे कोई मिनिस्टर फॉरेन गए तो कितने रुपए खर्च हुए, उन्होंने वहाँ पे क्या काम किया, कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो एक तरीके से हम इंफॉर्मेशन क्यों कलेक्ट करते हैं? ताकि हम उसे बाद में एक्सप्रेस कर सकें, freedom of speech and expression हम उसे एक्सप्रेस कर सकें।
जो फ्री प्रेस वाली बात है, जो फ्री मीडिया वाली बात है, जो न्यूज़पेपर पब्लिश होते हैं, उन सब का ओरिजिन कहाँ है? उन सब का ओरिजिन Article 19 में ही तो है। तो Article 19 एक बहुत ही ब्रॉडन व्यू है। मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं कि इन सारी चीज़ों को हमें ध्यान रखना है। मैंने मोस्ट ऑफ द टाइम इसमें आपको एनालिसिस में दिया है ताकि मेंस में कोई भी क्वेश्चन आए censorship से रिलेटेड या कुछ भी, तो वो आप अच्छे से कर सके। बाकी ये जो रेस्ट्रिक्शंस वाले हैं इसको इसीलिए रखा है, ये रेस्ट्रिक्शंस मैंने इसीलिए सिंपल किए गए हैं ताकि आप प्रीलिम्स में अच्छे से उसे बता सकें कि ये रेस्ट्रिक्शंस है इस आर्टिकल के अंदर, इस क्लॉज के अंदर ये रेस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है। इसलिए हमने रेस्ट्रिक्शंस को मैंने और अच्छे से सिंप्लीफाइड वे में लिख दिया गया है। जो Article 19 है वो सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स के पास में है। This article, this article is available to only citizens. आप जब भी फंडामेंटल राइट पढ़ते हैं ना, तो फंडामेंटल राइट में या तो पर्सन लिखा होता है या सिटीजन लिखा होता है। तो जहां भी वर्ड पर्सन यूज होगा मतलब वो फॉरेनर और सिटीजन्स दोनों के लिए है, और जहां पे सिर्फ सिटीजन्स वर्ड यूज होगा मतलब वो सिर्फ इंडियन नेशनल्स के लिए है, ठीक है। This right, these rights, these rights are available to only citizens. These six rights are protected against only state action and not private individual. ये राइट सिर्फ स्टेट एक्शन के अगेंस्ट है, प्राइवेट इंडिविजुअल के लिए नहीं है। अगेंस्ट द प्राइवेट इंडिविजुअल नहीं है, ओनली स्टेट के हैं। हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं गवर्नमेंट के खिलाफ, पीसफुली प्रोटेस्ट कर सकते हैं। ऐसे तो हम प्राइवेट एंटिटी के लिए भी करते हैं, पीसफुल होता है तो कोई कुछ नहीं होता, but these rights are protected against only state action and not against the private individual. और स्टेट क्या होता है ये हमने आर्टिकल 12 में देखा था, what is the definition of the state. I hope आपको Article 19 क्लियर होगा। हम नेक्स्ट लेक्चर में आर्टिकल 20 को समझेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।